बिहार के सुपर कॉप्स यानी ऐसे दबंग IPS अधिकारी जिनसे अपराधी थर थर कांपते हैं। जी हाँ, लेकिन उनकी मजबूरी आप देखिए कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट का एक डुप्लीकेट अकाउंट बनाया जा रहा है और लोगों से कनेक्ट हुआ जा रहा है और फ्रॉड किया जा रहा है। इस वीडियो में हम दो ऐसे दबंग IPS अधिकारियों का जिक्र करेंगे। पहला नाम ips vikas vaibhav और दूसरा कोसी रेंज के डीआईजी shivdeep wamanrao lande. अब देखिए, दोनों IPS बिहार में आम जनमानस के बीच काफ़ी लोकप्रिय हैं, कड़क अधिकारी हैं, तेवर उनके ऐसे हैं कि अपराधी उनका नाम सुनते ही उस इलाके को छोड़ देते हैं। कई जगह पर ये एसपी के तौर पर और अब डीआईजी के तौर पर ये काम कर रहे हैं, लेकिन इनके सोशल मीडिया अकाउंट का डुप्लीकेट अकाउंट बनाया गया है, लोगों से जुड़ा जा रहा है और बजाबते आप कहिए कि फ्रॉड किया जा रहा है। अब पहले हम जरा सा ips vikas vaibhav का बात कर लेते हैं। तो आईजी vikas vaibhav जहां इन दिनों बिहार के गौरवशाली इतिहास को जीवंत और आम जनों को रूबरू कराने के लिए एक संस्था चला रहे हैं जिसका नाम लेट्स इंस्पायर बिहार है। जी हाँ, बिहार के अड़तीसों जिला में काफ़ी एक्टिव है और बिहार के गरीब बच्चे हों या बुजुर्ग हों या आम जनमानस हो, उनके लिए उनकी संस्था जो है लेट्स इंस्पायर बिहार वो बेहद सकारात्मक काम कर रही है। और इनका बात अगर कर लें हम जो डीआईजी हैं कोसी रेंज के shivdeep lande, तो सहरसा, सुपौल और मधेपुरा में अपराधियों के ऊपर इन्होंने इन दिनों नकेल कसे हुए हैं। पटना में भी इनका पोस्टिंग रहा है और काफ़ी अच्छी छवि, काफ़ी कड़क अधिकारी की इनकी छवि रही है। अब देखिए, स्थिति यह है कि साइबर अपराध को अंजाम देने वाले हैकर्स भी अब इन्हें भुनाने की कसर नहीं छोड़ रहे हैं। पूर्व में भी इन दोनों IPS का सोशल मीडिया के अकाउंट को हैक करने का नाकाम कोशिश हो चुका है और एक बार फिर फेसबुक पर हैकर्स जो हैं वो इन दोनों सीनियर IPS का फेसबुक पर फर्जी अकाउंट बनाकर लोगों से जुड़ने के लिए रिक्वेस्ट भेज रहे हैं। जी हाँ, ये खबर जब से आई है उसके बाद से दोनों अधिकारियों ने अपने जो इनका ओरिजिनल सोशल मीडिया अकाउंट है उस पर बजाबते इस बात की जानकारी भी दी है। अब पहले हम बात vikas vaibhav की कर लेते हैं। तो बेगूसराय के बीहट के रहने वाले vikas vaibhav साल 2003 बैच के IPS अधिकारी हैं। वर्तमान समय में पुलिस मुख्यालय में आईजी के पद पर हैं। फायर सर्विसेज और होम गार्ड विभाग में आईजी के पद पर रहते हुए डीजी शोभा अहोतकर से टकराहट के बाद इनका तबादला पुलिस मुख्यालय में कर दिया गया। पटना, पूर्णिया समेत कई जिलों में एसपी के पद पर रहते हुए इनकी छवि एंटी क्रिमिनल बनी हुई है। मोकामा के टाल क्षेत्र से छोटे सरकार के नाम से मशहूर विधायक रहे अनंत कुमार सिंह की गिरफ्तारी के बाद ips vikas vikas vaibhav जो हैं वो चर्चे में आए थे। जी हाँ, इसके बाद भागलपुर में डीआईजी के पद पर रहते हुए भागलपुर वासियों के जहन में अपनी कार्यशैली का इन्होंने अमिट छाप छोड़ रखा है, जिसे लोग आज भी याद करते हैं। इसके अलावा इनका जनता दरबार, ips vikas vaibhav का जनता दरबार जो है वो भी काफ़ी नाम बटोर चुका है।
ये जनता दरबार के माध्यम से मुलाकातियों से मुलाकात कर उनकी समस्याओं का थाना से तुरंत निष्पादन कार्यशैली की सगल बन गई थी, जिसके कारण इनकी दीवानगी और आम जनमानस में सर चढ़कर बोलने लगा था। जी हाँ, और उन्हीं ips vikas vaibhav का जो संस्था है उसका भी पेज है, उनका पर्सनल सोशल मीडिया अकाउंट है, जिसका एक फर्जी अकाउंट बनाकर अब लोगों से कनेक्ट हुआ जा रहा है और फ्रॉड करने की कोशिश की जा रही है। अगले ips अधिकारी की हम बात कर लेते हैं, shivdeep wamanrao lande 2006 बैच के ips अधिकारी हैं। वर्तमान समय में कोसी रेंज के डीआईजी के पद पर आसीन हैं। बिहार में मुंगेर, पटना, अररिया, रोहतास आदि जिलों में एसपी के रूप में इन्होंने ऐसा काम किया कि लोगों के जहन में आज भी उनकी कार्यशैली कायम है। महाराष्ट्र के रहते हुए भी बिहार कैडर के इस ips अधिकारी की कार्यशैली से अपराधी थर-थर कांपते हैं। कहा जाता है कि जिस जिले में एसपी के रूप में इन्होंने काम किया, वहां के अपराधी इनके कार्यकाल के दौरान अपना ठिकाना बदल लेते थे। स्कूल कॉलेज जाने वाले छात्राओं के साथ होने वाली छेड़खानी को लेकर मंचलों को खूब सबक सिखाया है इन्होंने। छात्राओं के बीच इन्होंने अपना मोबाइल नंबर तक शेयर कर दिया जब ये एसपी के तौर पर कहीं पोस्टेड रहे, और इन्होंने सीधा कहा कि अगर कोई भी मनचला, कोई भी बदमाश बच्चियों को, छात्राओं को परेशान करता है तो वो सीधे इनके नंबर पर कॉल कर सकती हैं। जी हाँ, मुंगेर के जमालपुर में नक्सलियों से मुठभेड़ हो या फिर रोहतास में खनन माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई, पटना में मनचलों पर नकेल, ट्रैफिक व्यवस्था की दुरुस्तीकरण, अररिया में आर्थिक अपराध करने वालों के खिलाफ कार्रवाई, कब्र से शव को गायब होने वाले मामले का उद्भेदन, हाथी दांत का काला कारोबार का उद्भेदन जैसे मामलों में ने इन्हें बिहार में सिंघम बना दिया। जी हाँ, shivdeep lande और ips vikas vaibhav न सिर्फ पुलिस विभाग में अपने मतलब जो उनका विभाग है उसमें, बल्कि बिहार की आम जनता के बीच और खासकर उन जिलों में जहां पर इनकी पोस्टिंग रही है एसपी के तौर पर काफ़ी प्रचलित रहे हैं। लेकिन इनके सोशल मीडिया अकाउंट के साथ अब छेड़छाड़ की जा रही है। इनके जो पर्सनल अकाउंट है उसे पूर्व में हैक करने का भी प्रयास किया गया, लेकिन उसमें जो हैकर्स थे वो असफल रहे और अब जो दूसरा पैंतरा वो अपना रहे हैं वो यही है कि इनके अकाउंट का फर्जी बनाया जाए और लोगों से कुछ ठगी की जाए, वसूली की जाए। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है। बहुत बहुत शुक्रिया।